खटनी में लगातार वन्य जीवों की कई वज़ों से मौत हो रही है लेकिन वन्य विभाग सुरक्षा के माकूल इंतजाम करने में विफल रहा है ऐसे ही एक खटना में राश्ट्री राजमाग 43 में एक अग्यात वाहन ने शेत्र से विलुप्तो हो चुके वन्य प्राणी गोख को कुछल दिया हद तो तब हो गई जब सूचना देने के बाद भी वन अमला मौकेपन ही पहुँचा लगतार वन्य प्राणियों की अलग-अलग वज़ों से जान जा रही है इसके बावजूद भी वन विफाग की नीन नहीं खुल रही खटना बढ़वारा वन परी छेत्र के धनवारा ग्राम के समीप राश्री राजमार्ग 43 की है जहां एक अग्याद वाहन ने छेत्र से विलुप्त हो चुके वन्य प्राणी कोह को कुछल दिया खटना की जानकारी इस्थानियें ग्रामिणों ने वन विफाग को दी लेकिन कई घंटे बीच जाने के बाद भी वन विफाग का कोई भी अधिकारी कर्मचारी मौके पर नहीं पहुँचा और वन प्राणी कर्शव वहनों की धमचोकडी के बीच छिन भिन्न हो गया वहीं भगनवारा ग्राम के शंकर घाट नदी में ग्रामिणों को जंगली सुवर कर्श पानी के भीतर नजर आया जिसकी जानकारी सरपंच मुन्नीवाई असाटी ने वन विफाग के अधिकारियों को दी सुचना के तकरीबन तीन घंटे बाद वन विफाग की टीम मौके पर पहुंची मामले पर बढ़वारा वन परिछेत्र डिप्टी रेंजर करन सिंग ने इन्हें छोटी मोटी घटना बताया और मीडिया से जानकारी छुपाने को कहा आप देख रहे हैं दखल न्यूल